Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे Healthy Breakfast मूली के पराठे। मूली में बहुत ज़्यादा कैल्शियम और आयरन होता है। मूली ये वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और इससे मिलने वाली कैलोरी बाकी सब्जियों से बहुत कम होती है। मूली के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मूली लेंगे। अब हम मूली को पानी से धोकर इसे छील लेंगे। मूली को छीलने के बाद अब इसे कद्दूकस कर लेंगे। मूली को हमने कीस लिया है। पराठों के लिए हमने लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा, नमक स्वादानुसार और दो चम्मच तेल डालकर आटे को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आटे से सारे लम्स निकल जाए इसलिए अब हम हाथों से मिक्स करेंगे। अब आटे में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सेमी सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे। आप देख सकते हैं हमने गूंदा हुआ आटा बहुत सख्त और बहुत नरम नहीं है। अब हम पराठे के आटे को 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। अब हम किसी हुई मूली को हाथों से निचोड़कर उसका पानी निकाल लेंगे। हम इसमें से जितना पानी दबाकर निकाल सकते हैं उतना निकाल लेंगे। मूली से निकले हुए पानी को हम दाल में या सब्जी की ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं पानी निकलने के बाद मूली का किस खुला-खुला हो गया है। अब इससे बनने वाले पराठे बहुत ज़्यादा सॉगी भी नहीं बनेंगे और बेलते समय फटेंगे भी नहीं। अब किसी हुई मूली में आधा छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों से मसल कर डालेंगे। अब इसी में आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुने हुए जीरे की पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, चुटकी भर हींग, दो बारीक कटी हरी मिर्च, एक चम्मच बारीक कटी हुई हरे प्याज की पत्तियाँ, एक चम्मच बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालकर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। किसी हुई मूली में सारे मसालों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। हमें पराठे के मिक्सचर में नमक आखिर में ही डालना है, क्योंकि अगर हम पहले ही नमक डालेंगे तो मूली को पानी छूटेगा और पराठे भी बेलने में मुश्किल होगी। पराठों के लिए मिक्सचर तैयार है। आटे को भी गूंद कर पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम इसे थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छी तरह से गूंद लेंगे। आटे को हमने सॉफ्ट होने तक गूंद लिया है। अब इसकी छोटी-छोटी लोइयां बनाएंगे। हमने आटे की कुछ लोइयां बना के रख ली है। अब एक प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा आटा छिड़क कर लोइयों की chapati बेल लेंगे। पराठों के लिए हमें थोड़ी पतली ही chapati बेलनी है। आप देख सकते हैं हमने एक chapati बेल ली है। इस तरह से हम कुछ चपातियों को बेलकर एक प्लेट में आटा छिड़क कर एक के ऊपर एक रखेंगे। आटा छिड़कने की वजह से chapati एक दूसरे को चिपकेगी नहीं। अब हम प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा आटा छिड़क कर बेली हुई chapati रखेंगे। अब chapati पर मूली का मिक्सचर डालेंगे और उसे फैला देंगे। मिक्सचर को फैलाने के बाद अब chapati के कॉर्नर्स में थोड़ा सा पानी लगाएंगे। अब इसके ऊपर दूसरी बेली हुई chapati रखेंगे। अब दोनों chapati के कॉर्नर्स को हल्के हाथों से दबाकर उन्हें चिपका देंगे। इससे मूली की Stuffing बाहर नहीं निकलेगी। अब और थोड़ा आटा छिड़क कर इसके पराठे बेल लेंगे।
आपको पराठों के लिए जिस भी तरह की साइज़ या थिकनेस चाहिए उस तरह से आप इसे बेल सकते हैं। पराठा बेल कर तैयार है, अब इसे सेक लेंगे। पराठों को सेकने के लिए तवा गरम हो गया है। अब तवे पे आधा छोटा चम्मच घी डालकर इसे फैला देंगे। आप घी की बजाय तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस पे बेला हुआ मूली का पराठा डालेंगे। अब पराठे के ऊपर के साइड पे भी और थोड़ा घी डालेंगे। अब पराठे को एक साइड से लो मीडियम आंच पर एक मिनट के लिए सेकेंगे। पराठे को लो मीडियम आंच पर एक मिनट तक सेकने के बाद अब इसे पलट देंगे। अब दूसरी साइड से भी इसे एक मिनट के लिए लो मीडियम आंच पर सेक लेंगे। इस तरह से हमें पराठे को हल्का गुलाबी रंग होने तक दोनों तरफ से सेकना है। पराठा सेक कर तैयार है। अब हम इस पे बटर लगाएंगे और ये टोटली ऑप्शनल है। गर्मा गर्म मूली के पराठे सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे दही के साथ, अचार के साथ या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से बनने वाले हेल्दी और टेस्टी मूली के पराठे आप ज़रूर बनाइए। और हमने शेयर किए हुए सारे टिप्स और रेसिपी अच्छी लगे तो आप लाइक बटन क्लिक करके अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। Thank you.